नमस्कार नमस्कार, मैं कुलदीप गौड़। जैसा कि आपने शीर्षक देख ही लिया होगा, दरअसल मैं भी एक रचनात्मक व्यक्ति हूँ और बहुत सालों से इस संस्कृत जगत से जुड़ा हुआ हूँ। इस संस्कृत जगत के अंग उपांग से परिचित होने का प्रयत्न रहा है और आज दुखी हूँ और आज भी दुखी हूँ और इस समय थोड़े से बुरे दिन का शिकारी हूँ, शिकार हो रहा हूँ। मैं भी संस्कृत का छात्र हूँ और जो जिस विद्या का जानकार होता है उस विद्या है। तो मैं भी जितना भी मैंने पढ़ा सीखा जितना को फैलाने का काम करता हूँ और मैं ये जानता हूँ कि प्रतिस्पर्धा का युग है और इस प्रतिस्पर्धा में हमें भी रहना है और उस प्रति प्रतिस्पर्धा से आगे बढ़ना है। तो इस संसार में दो प्रकार के मनुष्य होते हैं। एक मनुष्य वो होते हैं जो नायक होते हैं, जो इस संसार को आगे ले जाते हैं, और कुछ वो होते हैं जो उपभोग करते हैं, उपभोक्ता। अर्थात जैसे गुरु है तो गुरु वह है जो इस संसार को आगे ले जाता है, लेकिन शिष्य कौन है? शिष्य है उपभोक्ता। तो उपभोक्ताओं की एक अपनी प्रतिस्पर्धा है, साथ ही नायकों की एक प्रतिस्पर्धा है। ऐसा नहीं कहूँगा कि मेरे अंदर प्रतिस्पर्धा का भाव नहीं है, मेरे अंदर भी है और होना ही चाहिए, क्यों नहीं होना चाहिए। तो इसी तरह से मेरे अंदर भी है। अपनी सृजना के लिए बहुत सारे हूँ और आज से ही नहीं कर रहा हूँ यह काम, चूँकि मेरा बैकग्राउंड, चूँकि मेरी स्थिति अनुकूल नहीं है तो मैं वो कभी नहीं आया है। जो लोग काम आज कर रहे हैं, पहले बहुत पहले मानसिक रूप में यदि इसको देखना हो तो फेसबुक के बहुत सारे ग्रुप इतने समय पूर्व बन चुके, सक्सेसफुल हो रहे हैं। मैंने बहुत पहले ही यह काम कर चुका था, लेकिन आज तक मैंने कभी भी यह नहीं कहा कि मैं ऐसा, मैं वैसा, मैं वैसा, क्योंकि मैं विश्वास करता हूँ, मैं यह मानता हूँ तो प्रतिक्रियाएं होंगी वही प्रतिक्रियाएं हमारी प्रतिष्ठा की। हम खुद से कहें हम ऐसा हैं वैसा हैं, लेकिन नहीं हुआ है जिसने मुझे बहुत, मैं संस्कृत जगत में निशुल्क और बहुत तक मैंने बिना किसी श्रम के, बिना किसी उद्देश्य के, हाँ एक उद्देश्य जरूर रहता है, वह मैं अभी कहूँ।
है, लेकिन बदले में हमें जितना मिलना चाहिए वो नहीं मिला है। मेरा एक उद्देश्य मात्र यह रहा है कि अपनी प्रतिभा का विकास और थोड़ा सा समाज में स्थापना। यह हर किसी यशस्वी हर कोई होना चाहता है, तो हमने भी यह काम किया। मैंने बहुत सारे ग्रुप में निःशुल्क वक्तव्य प्रदान किए हैं, निःशुल्क मैं पढ़ाता हूँ, निःशुल्क मैं बहुत सारे काम करता हूँ। इसी तरह से मैंने बहुत सारे ग्रुप में छोटा व्यक्ति होने के कारण भी, अविद्वान होने के कारण भी साहस किया है कि मैं अपना कुछ पहुंचा पाऊँ लोगों को। यदि लोगों को अच्छा लगता है, मुझे सुनना अच्छा लगता है, तो मैं उन्हें अपना ज्ञान दे सकूं। मुझे इससे जानता हूं कि मुझे नफरत करने वाले भी बहुत हैं, मुझे गलत समझने वाले भी बहुत हैं, लेकिन मैं यह भी जानता हूं कि वो गलत इसलिए समझते हैं क्योंकि उन्होंने कभी मुझे देखा ही नहीं है। यदि मुझे देखा होता, मेरी जीवनचर्या देखी होती, मुझे जाना होता, समझा होता, तो शायद किसी तथ्य के आधार पर वह निंदा की बात कहते हैं। तो यही आज दरअसल मुद्दे की बात यह है कि किसी ग्रुप ने, संस्कृत ग्रुप ने बहुत दीर्घ प्रशिक्षित काल से मेरा एक संभाषण रखा था। मैंने उसके लिए बहुत तैयारी की थी और जो तैयारी होती है यह केवल सामने पे एक बोल जाने की तैयारी नहीं होती, बल्कि एक मानसिक संकल्पना होती है, बहुत सारी उथल पुथल होती है। यह अपने को तैयार करना होता है कि किस तरह से बोलना है, किस तरह के शब्द छोड़ने हैं, मुंह में सरस्वती का निवास हो और उस निवास के द्वारा मुंह हमारी जिह्वा ऐसे ही शब्द निश्रित करे जिससे कोई अनहोनी ना हो जाए। तो यह मानसिक संकल्पना के साथ हम तैयार होते हैं। तो उसी तैयारी के साथ और वह भाषण डिलीट। यह है संस्कृत जगत की वैमनस्यता, जिसका शिकार अभी तक मैं होता आया हूँ और मैं जानता हूँ कि मैं होता जब तक मेरा अनुकूल समय नहीं आएगा। इसीलिए मैं बहुत काल से चुप हूँ, जबकि मेरे सारे मित्र जो मेरे से जुड़े हुए वह जानते हैं कि आखिर हमारे अंदर कितनी शक्ति है, कितनी संभावना है। हमारी उन संभावनाओं का विकास नहीं होने दिया जा रहा है, हमें नहीं बढ़ाया जा रहा है। वो हमारे पाप कर्म हैं, कभी किसी जन्म के पाप कृत्य हो झेलना पड़ रहा है और झेलेंगे, हमें इससे कोई इनकार नहीं है। जानते हैं कि किसी न किसी दिन यह दुर्दिन छटेंगे और जिस दिन दुर्दिन छटेंगे उस दिन हमारा समय आएगा, उस दिन हम व्यवहार करेंगे। और जिस दिन हम सरस्वती उस भगवती से आराधना करते हैं कि हे भगवान, हमसे कुछ कुकृत्य ना हो जाए, हमने जो झेला है वह हमें ना झेलना पड़े। तो आज वह बावन मिनट का जो वीडियो डिलीट किया गया है और हमारी पूरी जो एक संकल्पना थी वह बर्बाद हुई है, इससे बड़ा आघात पहुंचा है। और यही मेरे साथ हो रहा है, कहीं प्रूव।
क्योंकि एक प्रतिस्पर्धा, मैं भी यूट्यूब काम करता हूँ, मैं यूट्यूब यूट्यूब का भी हैं हैं, लेकिन जो इस प्रतिस्पर्धा है, इस प्रतिस्पर्धा से बच बच कर मैं काम कर रहा हूँ। मैं चाहता हूँ सब बढ़े, लेकिन किसी को नीचा दिखा करके क्यों बढ़ना है भाई? मैंने क्या कभी किसी को नीचा दिखाया है? मैं अगर किसी, कोई मेरे पास आता है, मैं उसकी सराहना नहीं करता हूँ, या जब तभी करता हूँ जब वाकई में मुझे दिखता है, तो ये मेरी अपनी मर्जी है, लेकिन मैंने कभी किसी को गाली नहीं दी, मैंने किसी का काम नहीं बिगाड़ा। लेकिन आज जो मेरे साथ हुआ है मैं उससे आहत हूँ और बहुत टाइम से ये बात कहना चाहता था, और अभी नाम जद कहूँगा, अभी अभी मेरे दुर्दिन चल रहे हैं, अभी नहीं कहूँगा, लेकिन उचित समय आने पर मैं एक एक संस्कृत के जो महारथी बनते हैं, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि हमारे संस्कृत जगत का गलत ना हो। जिस तरह से आप सारे लोग सुनते हैं तो कहीं ना कहीं मैं मानता हूं कि मैं बहुत सारे लोगों के कुदृष्टि का शिकार हूं, लेकिन कहीं ना कहीं यदि किसी के दिल में बैठ गया, यदि किसी ने मेरे मुझे समझ लिया, तो कैसे न एक एक पुष्प विकसित हो गया, तो उस विकसित पुष्प से कई बीज टपकेंगे और वह बीज अनेक, यह जब तक मैं मर नहीं जाता तब तक मेरी यश यश की संभावना और मेरे प्रतिभा के विकास की अनंत संभावनाएं हैं। तब देखेंगे, आज दुर्दिन है, आज लोग नहीं समझ रहे हैं, आज बने हुए बैठे हैं, जब समय आएगा तब देखेंगे। तो थोड़ा सा निराश था ऐसे लोगों से बच बचाने के लिए जो मेरे साथ हुआ उनके साथ न हो, और जो लोग अभी हमारे जैसे नवांकुर हैं और अपना कर रहे हैं लगातार उनके, तो मुझे लगा यह वीडियो अवश्य बनाइए। तो मनस्थिति व्यक्त करने के लिए यह किया है। लोग मुझे प्यार करते हैं, उनका मेरे प्रति बना रहे और अधिक नफरत करें ताकि पता चलेगा उनकी कालिक जो छटेगी उससे मुझे मुझे बड़े आनंद की प्राप्ति होगी। तो आप अपना नफरत का धर्म निभाते रहें और प्यार करने वाले मुझे प्यार करते रहें। आपकी नफरत ही मुझे जोश देती है, मुझे शांत रह करके अपना काम करने का वो करती है। अशांत हो जाता हूँ, कुछ कारण हैं, बहुत सारे कारण हैं जो बताए नहीं जा सकते। कुछ कहानियाँ होती हैं जिनको शब्द देना बड़ा मुश्किल होता है, वो यदि प्रकट हो जाएं तो ही अच्छा है। बस भगवान से कृपा कर रहा हूँ कि इनसे मुझे न किसी तरह से चलते हुए निकले, लेकिन वही नहीं रोक पाए तो हम कौन होते हैं। आप कह सकते हो।